Hi guys, this is Alia Bhatt. You're watching Expose India. Keep watching.
NGT यानी कि नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने ghazipur landfill site पर पिछले दिनों भयानक आग लगने से आसपास के इलाकों में प्रदूषण बढ़ने के मुद्दे पर खुद से संज्ञान लेकर कार्यवाही शुरू की है। ट्रिब्यूनल ने landfill site से कचरे की पूरी तरह सफाई से जुड़े आदेशों की लगातार अनदेखी पर सवाल उठाया है। डीपीसीसी, एमसीडी, ईस्ट दिल्ली के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट और सीपीसीबी से इसका जवाब मांगा है। एनजीटी अध्यक्ष जस्टिस प्रकाश श्रीवास्तव की अगुवाई वाली प्रिंसिपल बेंच ने गौर किया कि ghazipur landfill site पर पर्यावरण संबंधी समस्या लंबे समय से बनी हुई है। इसकी ऊंचाई 2019 में पैंसठ मीटर थी, जो कि कुतुब मीनार से केवल 8 मीटर कम है। अपने पिछले आदेशों पर नजर डालते हुए ट्रिब्यूनल ने पाया कि इस तरह की घटनाएं पहले भी कई बार हुई हैं। 2022 में जब इस तरह से landfill site पर आग लगी थी तो एनजीटी ने दिल्ली के चीफ सेक्रेटरी की अध्यक्षता में एक कमेटी का गठन कर और पर्यावरण संबंधी नियमों का उल्लंघन करने वालों पर जुर्माना लगाने का निर्देश देते हुए 16 फरवरी 2023 में याचिका का निपटारा कर दिया था। मौजूद ग्रीन बेंच ने पाया कि उसने पिछले आदेश के बावजूद स्थिति में आज तक कोई सुधार नहीं है और आग लगने की घटनाएं बार-बार हो रही हैं। लिहाजा एनजीटी ने दिल्ली पोल्यूशन कंट्रोल कमेटी को उसके मेंबर सेक्रेटरी के जरिए, एमसीडी को उसके कमिश्नर के रूप में, ईस्ट दिल्ली के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट और सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड को इसके मेंबर सेक्रेटरी के तौर पर शामिल किया। ट्रिब्यूनल ने इस पर भी ध्यान दिया कि गाजीपुर की landfill site से कचरे के पूरी तरह सफाई के लिए जो डेडलाइन तय की गई थी, उसका आज तक उल्लंघन जारी है। इस बात से नाराज ग्रीन बेंच ने डीपीसीसी से पूछा कि इसके लिए जिम्मेदार व्यक्ति ऑथराइज पर्यावरण मुआवजा लगाने की कार्यवाही क्यों नहीं की गई। जवाब में डीपीसीसी के लॉ अफसर दिनेश जिंदल से निर्देश लेकर वकील ने बताया कि एनवायरमेंटल एक्ट 1986 में संशोधन इसी साल 1 अप्रैल से प्रभाव में आया है और सेक्शन 14 में जोड़े गए नए प्रावधान के बाद ऐसा जुर्माना लगाने के लिए अलग कमेटी और इस बारे में नियमों का तय होना अभी बाकी है। ट्रिब्यूनल को बताया गया कि इसलिए संशोधन के जरिए जुर्माना लगाने के लिए जो तंत्र विकसित किया गया है वह अभी उपलब्ध नहीं है और डीपीसीसी के पास जुर्माना लगाने की शक्ति अभी नहीं है। बहरहाल एनजीटी ने सभी प्रत्यावादियों को पाँच हफ्तों के भीतर अपने जवाब देने को कहा है। सीपीसीबी से भी कहा गया है कि वह इस मामले में जिम्मेदार व्यक्ति या अथॉरिटी पर जुर्माना लगाने के मुद्दे की जांच करे और पाँच हफ्तों में रिपोर्ट दे। आपको बता दें कि मामले की अगली सुनवाई 6 अगस्त 2024 को होगी। लेकिन सवाल यह उठता है कि क्या 6 अगस्त 2024 की सुनवाई में कोई फैसला हो पाएगा? क्या जिम्मेदार व्यक्ति पर सिर्फ जुर्माना लगाना काफी होगा? क्या आम इंसान को कभी इंसाफ मिलेगा? ऐसे ही सभी प्रश्नों के लिए देखते रहिए Expose India.